तो दोस्तों, आप सबने अक्सर ये सुना होगा या कहा होगा कि भाई एजुकेशन में रिफॉर्म की ज़रूरत है, इसे बदलना चाहिए, या जैसा कि डेवलप्ड कंट्री में है एटलीस्ट ऐसा होना चाहिए। और कई बार आपने education policy को लेके प्रोटेस्ट भी किया है। तो फाइनली आज गवर्नमेंट ने सुनी ली है और नई education policy ला दी, और जिसमें लगभग ऑलमोस्ट सारे क्रिटिसिज्म्स पॉइंट को एड्रेस कर अभी तक क्या होता था अभी तक के सिस्टम में कि क्लास टेंथ के बाद आपको तीन कैटेगरी में फिट करने की कोशिश किया जाता था, साइंस, कॉमर्स, ह्यूमैनिटीज़।
लिया गया है।
अगर हम एग्जाम्पल के तौर पे लें तो जहाँ पे मैं रहता हूँ, या कि ये एग्जाम्पल आप कई लोगों में से फिट होता हो, कई लोगों की जगह में, तो अगर आप पढ़ने में अच्छे हैं तो आप साइंस लीजिए, अगर आप एबव एवरेज हैं पढ़ने में तो आप कॉमर्स ले लीजिए, या आप एवरेज हैं तो आर्ट ले लीजिए। ऐसा चलता था। यानी अगर आपने साइंस ली है तो आप पढ़ने में अच्छे हैं, अब आप इंजीनियरिंग करेंगे, लेकिन इंजीनियरिंग करते करते उस स्टूडेंट को कुछ टाइम बाद ये रियलाइज़ होता है कि I am not in the right path, और कई कारणों से वो ड्रॉप आउट भी कर जाता है। तो वहाँ पे कुछ खास मतलब नहीं रह जाता इस ड्रॉप आउट का, उस डिग्री का। तो अब इस नई पॉलिसी में क्या है कि अगर आप ड्रॉप आउट करते हैं एक साल बाद तो आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा। अगर आप दो साल बाद ड्रॉप आउट करते हैं ग्रेजुएशन में, यानी आपने ग्रेजुएशन कर रहे हैं आप, दो साल बाद आपका मन नहीं हुआ, आपने ड्रॉप आउट कर दिया, तो आपको उसका डिप्लोमा दिया जाएगा। अगर आपने तीन साल किया और उसके बाद ड्रॉप आउट किया तो आपको बैचलर डिग्री दी जाएगी। अगर आपने चार साल किया और फिर ड्रॉप आउट किया तो उसके बाद आपको बैचलर रिसर्च डिग्री दी जाती है। तो ये एक अच्छा कदम है। फिर दूसरी चीज़ कि एक जो दूसरा पॉइंट आता है अच्छा, कि ये अच्छा है कि सबसे पहले कि अभी तक क्या होता था, अगर आपने कॉमर्स ले लिया है तो आप इकोनॉमिक्स या आर्ट्स नहीं पढ़ सकते, है ना। अभी क्या है, अगर आप कॉमर्स ले लेते हैं, इसके इम्प्लीमेंटेशन के बाद आप कॉमर्स ले लें, आप आर्ट्स भी पढ़ सकते हैं, इकोनॉमिक्स भी पढ़ सकते हैं। तो यानी मल्टीपल चॉइसेस हो जाएंगी। कई बार होता है क्या, वैरायटी ऑफ सब्जेक्ट्स आपको पसंद होते हैं, लेकिन मजबूरी बस आप नहीं पढ़ सकते, क्योंकि जैसे स्ट्रीम में आप हैं उसी स्ट्रीम के सब्जेक्ट्स को पढ़ना पड़ेगा। फिर तीसरा पॉइंट जो आता है वो ये आता है कि जो टेन प्लस टू का एजुकेशनल या एकेडमिक स्ट्रक्चर था उसको बदल के अब five plus three plus three plus four पे बदल दिया गया है। ये एक्चुअली ऐसा है, इसमें कन्फ्यूज़न भी थोड़ा सा है कैसे है five plus three plus three plus four होता है, क्योंकि टेन प्लस टू ट्वेल्व होता है, अगर इनको ऐड करें तो फिफ्टीन होता है। तो चलिए इसको पहले समझते हैं। तो आप स्लाइड पे थोड़ा सा ध्यान से देखें कि इसको हम कैसे इस चार स्टेजेस में बांटे हैं, फाइव थ्री थ्री फोर। तो पहला स्टेज फाउंडेशन स्टेज, जिसे प्री स्कूल में कहा जाएगा, यानी कि हमारी पहले जो education system था उसमें छः साल से एजुकेशन स्टार्ट होती थी। एजुकेशन एज वाइज अगर देखें तो छः साल में स्टार्ट होती थी, लेकिन अभी क्या होगा, वो तीन साल से ही स्टार्ट हो जाएगी। तो तीन साल में पहले प्री स्कूल रहेगा जैसे आंगनबाड़ी, फिर उसके बाद दो साल में क्लास वन और टू चलेगा जिसे हम फाउंडेशन स्टेज ही कहेंगे।
जिसमें प्ले करवाया जाएगा, प्लेइंग के माध्यम से या एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग होगी, सिखाने का प्रयास करेंगे। फिर दूसरा स्टेज होगा जो प्रिपरेटरी स्टेज, ये तीन साल का होगा, जिसमें प्ले और डिस्कवरी और एक्टिविटी बेस्ड इसमें भी क्लासरूम होंगे जो सिखाई जाएगी। तीसरी जो स्टेज होगी वो होगी मिडिल स्टेज, ये भी तीन साल की होगी, जिसमें सिक्स टू एट होंगी क्लास और एज लगभग इलेवन टू फोर्टीन होती है। तो इसमें एक्सपीरियंस लर्निंग दी जाएगी, जैसे science, mathematics, art, social science and humanities में। फिर चौथा जो हमारा स्टेज है वो है सेकेंडरी स्टेज, जो चार साल का होगा, जिसमें नाइन टू ट्वेल्व है। मल्टी डिसिप्लिनरी स्टडी होगी और ग्रेटर critical thinking होगी, फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ, हाँ देखिए जैसा कि मैंने पहले ही बता दिया कि चॉइस ऑफ सब्जेक्ट्स के लिए होगी फ्लेक्सिबिलिटी। तो अब क्या है, यानी critical thinking, यानी कि लर्निंग पे, यानी कि आपको कहीं ना कहीं वो जो रटने वाली कहानी है, अभी तक जो रटते आए हैं उसको ख़त्म करने पे जोर दिया जा रहा है। आखिर हम रटेंगे भी कब तक? तो सही भी यही है कि हम उस रटे को उड़ा दें, तो ये बेस्ट है। फिर उसके लिए अब ये इम्प्लीमेंटेशन कैसा होता है, ये इन्होंने कहा है कि भाई हम ऐसा डिज़ाइन करेंगे पेपर जिसमें थिंकिंग बेस्ड हो या समझ के आप आंसर करें, ना कि रट के। तो ये है इसका five plus three plus three plus four का। तो ये स्टेजेस बेस्ट होंगी आने वाली जनरेशन के लिए। इसके इम्प्लीमेंटेशन के बाद वो ज़्यादा स्किलफुल हो पाएंगे, एम्प्लॉयबल हो पाएंगे। फिर जो चौथा पॉइंट निकल के आता है वो ये है कि vocational training पे जोर दिया जाएगा, यानी कारपेंटर, इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बर, इनके काम को बताया जाएगा पहले से। तो इन्होंने साफ कहा है कि क्लास सिक्स में टेन डेज़ का बैगलेस पीरियड होगा एक, जिस पे इनके कामों को एक्सपीरियंस करवाया जाएगा। यहाँ तक कि आप इंजीनियरिंग करना चाहते हैं तो उसके काम को आपको एक्सपीरियंस करवाया जाएगा क्लास सिक्स में ही टेन डेज़ के पीरियड में। तो इस तरह होंगे इनके एग्ज़ाम का जो पैटर्न होगा वो थ्री, फाइव, एट, टेन और ट्वेल्व ऐसे एग्ज़ाम इनके होंगे, कंडक्ट करवा जाएंगे। हर साल एग्ज़ाम होना कंपलसरी नहीं है, इसमें साफ कहा गया है। फिर जो पांचवा पॉइंट निकल के आता है वो ये है कि अब जो नेशनल, जो education policy में हर साल छः प्रतिशत जी डी पी का खर्च करेगी गवर्नमेंट, जो कि बेस्ट है। हाँ, पहली बार टारगेट रखना अच्छा है, इसको अचीव कैसे करती है ये देखने वाला, देखने वाली चीज़ होगी। तो अभी हालांकि करंटली इसका थ्री प्रतिशत है जिसमें जीडीपी का, और जो कि अगर कंपेयर करें हम अलग अदर कंट्रियों से तो काफ़ी कम पैसे खर्च करती है इंडियन गवर्नमेंट education को लेके। तो इन पॉइंट्स को देख के मुझे जो लगता है तो कहीं ना कहीं ये गुड स्टेप है। तो एक्चुअली ये वो सिस्टम है कि if you have this talent, if you think you can do this, so just do it. You have not any excuse कि मेरे पास तो ये स्ट्रीम है, I can not go for that. तो ये बेहतर हो जाएगा, आप, आप अपने चॉइसेस के हिसाब से सब्जेक्ट्स पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे ये कुछ रहे पॉजिटिव पॉइंट्स। जी हाँ, पॉजिटिव पॉइंट्स ये कारपेंटर, इलेक्ट्रीशियन या प्लम्बर से सीखना पॉजिटिव पॉइंट्स ही है। ये अगर डेवलप्ड कंट्री में आप देखें तो इसको स्किलफुल जॉब माना जाता है, लेकिन हमारी कंट्री में ऐसा बिल्कुल नहीं है। हमारे यहाँ अगर आप कारपेंटर से कुछ काम सीखते हैं या आप इलेक्ट्रीशियन से सीखते हैं तो आपको अनपढ़ की श्रेणी में रखा जाता है, बहुत लोअर रखा जाता है इन सब चीज़ों को। तो ये चीज़ें अच्छी हैं, हमें कहीं ना कहीं इस माइंडसेट को चेंज करना पड़ेगा, बदलना पड़ेगा और गवर्नमेंट ने अच्छा प्रयास भी किया है इसको लेके, बस इम्प्लीमेंटेशन होना चाहिए। अब कुछ निगेटिव पॉइंट्स भी हैं, जैसे क्रिटिसिज्म हो रहे हैं कुछ इस पॉलिसी को लेके, तो उसमें सबसे ज़्यादा क्रिटिसिज्म हो रहा है एक पॉइंट पे, वो है लैंग्वेज को लेके। यानी इसमें कहा गया है कि अगर आप फिफ्थ क्लास तक के बच्चों को पढ़ाते हैं तो उनको मदर टंग में या लोकल लैंग्वेज या रीजनल लैंग्वेज में आप उनको पढ़ाएं। हालांकि ये कहीं नहीं लिखा है कि ये नेसेसरी है ऐसा करना, लेकिन फिर भी क्रिटिसिज्म करने वाले ये कहते हैं कि मान लो आप ऐसा मानो कि अगर आपने चौथी तक मध्य प्रदेश में पढ़ाई करी, एमपी में पढ़ी चौथी तक, उसके बाद आप महाराष्ट्र चले जाते हैं, तो महाराष्ट्र में तो उधर मराठी चलेगा, तो उस मराठी के साथ वहाँ पे फिर एडजस्ट कर पाना उस नई लैंग्वेज के साथ, तो वो मुश्किल हो जाएगा। तो ये करके क्रिटिसाइज़ भी कर रहे हैं यहाँ पे। तो आप देखते हैं गवर्नमेंट इसके लिए क्या कर दी है। और इसी तरह क्लास नाइन पे आपको फॉरेन लैंग्वेज सीखने का ऑप्शन मिलता रहेगा। हालांकि गवर्नमेंट ने संस्कृत को प्रमोट किया है कि मतलब जहाँ तक पॉसिबल हो पाए आप स्कूल के हर लेवल पे संस्कृत को लाएं, और ठीक है, ठीक भी है, संस्कृत हेरिटेज नॉलेज भी इसी से जुड़ी हुई हैं, तो जैसा भी हो पॉसिबल हो तो आप इसको रखें एज एन ऑप्शन अवेलेबल हो हर स्कूल के लेवल पे। तो इन्होंने ये संस्कृत को प्रमोट किया है। और, और अगला क्रिटिसिज्म जो आता है वो ये कह के आता है कि कई पार्टियां इसे एंटी डेमोक्रेटिक बता रही हैं। इनका कहना है कि स्टेट से इसके बारे में कोई कंसल्टेशन या डिस्कशन नहीं हुआ है। एक्चुअली है क्या कि एजुकेशन जो सब्जेक्ट है ये एक कॉन्करेंट सब्जेक्ट है। कॉन्करेंट सब्जेक्ट यानी कि जिसमें स्टेट और सेंट्रल ये दोनों की लिस्ट पे आता है, तो इनसे स्टेट से भी कंसल्टेशन करना इम्पॉर्टेंट है, निर्णय ये भी ले सकती हैं। तो इस वजह से कहीं ना कहीं इनका कहना है कि ये पावर का सेंट्रलाइजेशन है, तो ये कह के क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है। अब देखते हैं गवर्नमेंट इसका क्या, कौन सा एक्शन लेती है। तो अभी तक इतनी चीज़ें सामने आई हैं क्योंकि अभी कई सारी चीज़ों का इवॉल्व होना, निकल के बाहर निकल के आना बाकी है। तो जैसे आती रहेंगी मैं आपको पहुंचाता रहूँगा। और इसमें सबसे बड़ी चीज़ जो मुझे लगती है कि ये पॉलिसी एक नई पॉलिसी नहीं है, कई पॉलिसियाँ आती हैं, education policy भी आ चुकी हैं, चाहे वो 1968 हो या 86 हो या 92 हो, ऐसे ये पॉलिसियाँ आती रही हैं। तो इसका ग्राउंड लेवल पे कैसे इम्प्लीमेंटेशन होता है ये इम्पोर्टेंट रोल रहेगा। तो इम्प्लीमेंटेशन जो है ये सबसे बेस्ट है। अगर ये बेहतर हो सकता है तो सारी चीज़ें बेहतर हो सकती हैं एक डेवलप्ड कंट्री की तरह। तो I hope कि ये सारी चीज़ें अच्छी हो जाएंगी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो या बातें सही लगी हो, एग्री करते हैं, तो आप शेयर करिएगा अपने दोस्तों में, जिससे ज़्यादा ओपिनियन लिए जा सकें उनके कि क्या ये सही है पॉलिसी या उनकी क्या राय है, उनके पर्सनल व्यू क्या है इस पॉलिसी को लेके। आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको क्या लगता है, ये पॉलिसी सही है या इसमें क्या और होना चाहिए, क्या ऐड किया जाना चाहिए। तो चलिए, जय हिंद, जय भारत।